JSSC GURUKUL आप सभी झारखंड वासियों को जोहार अभिनंदन व्यक्त करता है। तो फाइनली जिस बुक की हम लोगों को बेसब्री से इंतज़ार थी वो बुक फाइनली मार्केट में आ चुकी है। और ये इस प्रकार का बुक है जिससे कि आप बहुत सारे बुक देखते होंगे कि उसका लॉन्च platform पर किया जाता है, बट ये खुद ही platform है। और इस बुक की खासियत वो तो आपके इस कंटेंट में देखने को मिलेगी। सो चलिए इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं, जिसमें कि आज के इस सेशन में हम लोग सात भाई एक बहन जो लोक कथा है उसका सबसे पहले हम लोग वन लाइनर फॉर्म में देखेंगे। उसके बाद फिर उससे बनने वाले जो भी चालीस पचास प्रश्न, और इस बुक की खासियत है कि इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ प्रश्न आप लोगों को दिए गए हैं। जो भी कहानी है, कविता है या फिर जो भी कुछ आप लोग को सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है उसमें जो भी पार्ट आता है मैक्सिमम से मैक्सिमम जिस प्रकार एक एग्जामिनर आप लोगों से प्रश्न पुटअप कर सकता है उस मुताबिक यहाँ पे मैक्सिमम प्रश्नों को चैप्टर से लेने का प्रयास किया गया है। तो सबसे पहले वन लाइनर में बात करते हैं, सात भाई एक दुलरौती बहन के नाम की रहे। तो सात भाई एक दुलरौती बहन के नाम क्या चीज रहता है? तो उसका नाम रहता है सुग्गा। सुग्गा के पोसे काम के कर ले हत? तो सुग्गा के पोसे के काम कर ले तो ओकर सातों भाई। अगला है सुगा के भाई सब के टान बेसी कने रहे। टान यानी कि आकर्षण, लगाव। तो सुगा सबके भाई के जे टान रहे उ सुगा पर रहे, उ ओकर दुलरौती एकलौती बहिन हल, ओकरे दने ओखिन के टान हलत। सुगा के भौजी सब सुगा के कौन नाम से डाकू हलथिन? सुगा के जे भौजी सब हलथिन तो सुगा के कौन ची नाम से डाकू हलथिन? नूनी नूनी कह के डाकू हलथिन। सातों भाई बाहर की ले गेल हलत? बनीजे। बनीजे जिसका अर्थ हो जाता है व्यापार करने के लिए। सातों भाई घोड़ा चढ़ के बनीज गया था व्यापार करने के लिए। बनीजे का अर्थ ही होता है व्यापार करना। सातों भाई बाहर की ले गेल रहत? बनीजे व्यापार। सातों भाई व्यापार कर ले कैसे गेला? तो का चीज से गेल हलथिन? घोड़ा बैठ के। सुगा के कै गो भौजी हलै? सुगा के सात गो भौजी हलै। सुगा के कौन भौजी पर सिनाही हलै? पर सिनाही यानी कि जलन भाव के हलै, पिरपिरी जलन स्वभाव के हलै, तो ओकर मंझली भौजी हलै। अगला है सुगा के कौन भौजी, सुगा के कौन भौजी बाकी सब गोतनी के उकसावे लागे? उकसाना यानी कि उत्साहित करना, बहकाना। तो कौन ओकर जे परसनाही भौजी हलै, मंझली भौजी, यह सब भौजी जे आर छः गो हलथिन उ सभे गोतनियन के ही उकसावे के काम करुए।
भौजी सब सुगिया से, भौजी सब सुगिया से कैसन घैला से पानी लाने ले दले हलथिन? तो फूटल घैला से लाने दे दले हलथिन। सुगा के घैला की घुस गेल आर भूर मुंदाई गेल हलै? तो काची घुस गेल हलै? बेंग। सुगा पानी लानने लानले बादे भौजी सब ओकरा की पिए दे हलै? तो पानी लानन के बाद ओकर भौजी सब ओकरा खुद ही चुनिक माड़ पिए देवलथिन। अगला है भौजी सब सुगिया के कौन से की लाने के बोन से की लाने के कहले हलथिन? तो बोन से काची लाने के कहले हलथिन? बिन बांधना के बोझा काट। सुगिया के भौजी सब बारी में की छींट ओकर चुन के पैला में भोरले के हलथिन? तो कौन चीज छींट के? एक पैला सरसों। सरसों का मात्रा याद रखिएगा कि कितना, एक पैला सरसों। बड़ी दिन से भौजी के घारे कौन चीज़ के तियन नाय बनल रहे? तो कौन चीज तियन नाय बनल रहे? डुमर कर तियन नाय बनल रहे। प्रेम के प्यासल मनुष्य के की मिलले गैल जाए? तो की मिलले गैल जाए? प्रेम मिलले प्यासल, जे प्रेम के प्यासल रहे वो मनुष्य गैल जाए। अगला है डुमर गाछ। डुमर गाछ ले सुगा बोलावो ही। डुमर गाछ ले जब ओकिन के जे अंतिम परीक्षा हले वो डुमर गाछ पर चढ़ा दिलथिन और गछवा के नीचे बेर कोर और बबूल के कांटा दे दिलथिन। तो उ घनी जे सुगा हले उ ककरा डाको हले? तो अपन परदेसी दादा के डाको हलत। कौन भाइयक गाते एक दू टिपका लोर गिरले हलत? तो छोट भाई के गात में एक दू टिपका लोर गिरले हलत। सातों भाई की जलाए के गाछ ऊपर ताके लागलथिन? लाठी जलाए के। शांति भारत के जन्म कौन बछर भेल रहे? तो 6 अप्रैल 1965 ईस्वी में। शांति भारत जे ई सात भाई एक बहन है लोक कथा ओकर लिखवैया लागत कौन? तो एकर लिखवैया लागत शांति भारत, जेकर जन्म बछर है 6 अप्रैल 1965 ईस्वी। शांति भारत के जफन जन्म कौन गांव में भेल रहे? तो चौफांद बोकारो में इनकर जन्म भेल रहे। कहाँ? चौफांद बोकारो में इनकर जन्म भेल रहे। शांति भारत के माई के नाम की रहे? माई के नाम रहे रतनी देवी और बाप के नाम रहे कुंजू महतो। याद करे के यहाँ ट्रिक है, कुंजू को हम लोग गूंज से याद कर लेते हैं, गूंज आवाज साउंड। तो बेटा का नाम था शांति, लेकिन उसका बाप था पूरा गूंजने वाला, तो कुंजू महतो। शांति भारत के उपनाम की लागे? शांति भारत के उपनाम भारत लागे। सात भाई एक बहन लोक कथा की देखवल गेल है? तो एकर में का चीज देखवल गेल है? भाई बहन के बीच प्यार और मानुष और पशु पक्षी सबके जोड़ नार देखवल गेल है कि जे पशु पक्षी हथिन, पशु पक्षी, उसका किस प्रकार से आदमी के प्रति क्या स्वभाव होता है, क्या उनके विचार होते हैं, वो यहाँ पे उसका जोड़ नार दिखाया गया है। शांति भारत नौकरी कहाँ करला? बोकारो इस्पात कारखाना में।
तो शांति भारत नौकरी कहाँ करला? बोकारो इस्पात कारखाना में सुरक्षा निरीक्षक के काम करवलथ वहाँ। शांति भारत के प्रमुख रचना, तो शांति भारत के प्रमुख रचना लागे बरवा अड्डा अक्षय बोर, यह एक प्रकार का संस्मरण है। बरवा अड्डा अक्षय बोर यह एक प्रकार का संस्मरण है। शांति भारत के प्रमुख रचना ये हो गया। शांति भारत के लिखल प्रमुख रचना जिसमें कि हम लोग देख सकते हैं कविता लौतन डहर जुगेक मरम, लौतन डहर जुगेक मरम यह एक कविता है। बेलंद्री, बेलंद्री ये लोकगीत संग्रह है। माटी घरे चांद तोहर ये एक प्रकार का कविता संग्रह है। भांड एक फिंगाटी है और फूल एक एकांकी है। तो इस प्रकार हम लोगों ने यह देखने का प्रयास किया किस प्रकार से वन लाइनर फॉर्म में यहाँ पे प्रश्नों को संकलित किया गया है। Then after अब हम लोग चलिए देखते हैं कि यहाँ पे अब वस्तुनिष्ठ प्रश्न, इस चैप्टर से बनने वाले जो भी चालीस पचास वस्तुनिष्ठ प्रश्न है उस प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करेंगे। सो चलिए पहला प्रश्न देख सकते हैं, सात भाई एक बहन कैसन रचना लागे? तो जो सात भाई बहन ये किस प्रकार का रचना है? यह एक प्रकार का लोक कथा है। क्या चीज़ है? लोक कथा है। अगला प्रश्न है, सात भाई एक बहन, सात भाई एक बहन लोक कथा के संकलनकर्ता के हत? तो संकलनकर्ता के हत? शांति भारत के द्वारा इस संकलनकर्ता करल गेले। सातों भाई दुलरौती बहन के नाम की रहे? की चीज रहे? सुगा रहे। सुगा के पोसले पालले के हलत? तो सुगा के के पोसले पालले हलत? ओकर भाई सबिन, ओकर भाई सबिन सुगा के पोसले हलत। अगला है, सुगा के कई गो भाई बियाह भेल रहे? तो सुगा के कई गो भाई के बियाह भेल रहे? सातों भाई कर बियाह भेल रहे। सुगा के सातों भाई बनिजे कैसे गेला? बनिजे यानी कि व्यापार करे ले कैसे गेल हला? तो कैसे गेल हला? घोड़ा चढ़ के गेल हला। पसपसी माने की होवत? पसपसी का अर्थ यहाँ पे आपसे पूछा गया है। परपरी, जलन, ईर्ष्या, ये सब है। तो पसपसी का जो अर्थ होता है ये सभी परपरी भी होता है, जलन भी होता है और ईर्ष्या भी होता है। बनिज कर माने की होता है? बनिज का मतलब क्या होता है? तो बनिज का मतलब होता है व्यापार। सुगा के सातों भाई की ले परदेश गेल हलै? सुगा के सातों भाई की ले परदेश गेल हलै? तो सुगा के जे सातों भाई हलै वो की ले परदेश गेल हलै? तो काम करे खातिर, व्यापार करे ले। जो परदेश गया था सुगा के सातों भाई, तो कौन चीज करे? बनिजे यानी कि व्यापार करने के लिए गया था। अगला प्रश्न अब हम लोग देखते हैं जो कि प्रश्न आपके सामने है, सुगा भौजी सबिन की ले सुगा से जरो हली? सुगा का जो बहन सब हले सुगा से किस लिए जलता था? क्योंकि भाई एक प्यार देखकर, क्योंकि जो उनके पतियों के जो प्यार था उसका ज़्यादा टान लगाव था वो अपने बहन के प्रति था। इस कारण से उनके जो भौजी सब थे वह सुगा से जलो हलत यानी कि पसपसी हलै।
सुगा हमनिक साधेक बहिन लागी, हियाँ साधेक माने की हते? साधे का मतलब क्या होता है यहाँ पे? तो साधे का शाब्दिक अर्थ पूछा गया है मांगल छांदल। साधे का मतलब होता है मांगल छांगल। इसी प्रकार के शब्दार्थ बेस पर भी आप लोगों से प्रश्न पूछे जाएंगे। साधेक बहिन लागी, साधेक बहिन लागी का साधेक मतलब होता है मांगल छांदल। अगला प्रश्न है परसिनाही, परसिनाही कर माने बतवा। तो परसिनाही का माने क्या चीज होता है? जलनशील, दोसर से जले वाली, ईर्ष्यालु, ई सभे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ई सभे। सुगा के काने भौजी परसिनाही हले, सुगा के कौन भौजी परसिनाही हले यानी कि ईर्ष्या जलनशील हले, तो कर मंझली भौजी जलनशील हले। खुनुस कर अर्थ बतावा, खुनुस कर अर्थ क्या होता है? खुनुस का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मौका, मौका। खुनुस यानी कि मौका ढूंढ रही थी उनके भौजी की किस प्रकार हम लोग सुगा को सताए। बहाना, बहाना एक प्रकार से क्या चीज बहाना, किस बहाने हम लोग उसको तकलीफ दे। उसवा, अवसर, इसको हम लोग अवसर भी कह सकते हैं, यानी कि इस सभी इसका आंसर हो जाएगा। सुगा के परेशान करे के लेल सातों गोतनी में के उसकुवेते रहो हली? तो उकसावे के काम कौन करो हले? मंझली भौजी हले उकसावे के काम करो हलत। जे भौजी सब सुगा के नूनी नूनी कह हलथिन, भाई के परदेश गेले बाद की कहे लागलथिन? तो परदेश गेले बाद की कहे लागलथिन? एहलो सुगिया। कांची कहने लगा? परदेश जाने के बाद सब उसका भौजी सब सुगा को एहलो सुगिया, जैसे गांव में नहीं तो एहलो सुगिया, एहलो सुगिया, जो अपना गोतनी ननद होता है उसी को इसी प्रकार डांटते हैं। जब भाई रहेगा उस समय तो मुनी मुनी नूनी नूनी, लेकिन वही जब भाई बाहर कमाने चल जाता है तब फिर उसी को एक उपसर्ग, उपसर्ग और प्रत्यय एहलो सुगिया, नूनी नूनी नुनिया, इस प्रकार से वहाँ पे शब्दार्थ बदल जाता है। सातों भौजी सुगा से कई गो परीक्षा लेल हलत? सातों भौजी हले तो सुगा से कई गो परीक्षा लले हलत? तो चार गो परीक्षा ले हलत। कई गो परीक्षा? चार गो। पहला परीक्षा हले कि घड़ा, फूटल घड़ा दे के, फूटल घड़ा दे के पानी लाने के। दूसरा परीक्षा हले कि बिन बांधना के कौन चीज काठी लाने के। और तीसरा परीक्षा कौन चीज हले? तीसरा परीक्षा हले कि एक पहला जोतल बारी में सरसों छीट दिले हले ओकरा चुने के। और चौथा परीक्षा हले जे कि डूमर गाछ पर चढ़ा दिले हलथिन। इस प्रकार चार परीक्षा उनके द्वारा लिया गया था। भौजी सभिन के दई के सुगा के बांध से पानी आने कहलथिन। कौन चीज दे के सुगा के बांध से पानी आने कहलथिन? तो फूटल घैला दे के आने बोल लेलथिन। भौजी सभिन सुगा के कहाँ से पानी आने कहुअत? कहाँ से पानी आने कहुअत?
तो यहाँ पे यदि हम लोग देखते हैं कहाँ से आने के लिए बोला गया था, तो उसको है जो कि पानी लाने का काम बांध से बोला गया था कि बांध से जो पानी ले आन। अगला प्रश्न है, सुगा बांधे धारे बैठी कांदे के ककरा हकुओ है। सुगा बांध के धारी में बांध का जो भीड़ होता है उस भीड़ में जो ऊंचा ऊंचा जो दिया जाता है, हम लोग khortha में भीड़ उसको कहते हैं, तो उस भीड़ में बैठ के किसको वह बुला रही थी? तो वह किसको बुला रही थी? बांध के बेंग को बुला रही थी। अगला प्रश्न है, एहलो सुगिया बांध से भोर घैला पानी ले आन तबे खुदी चुनिक मांड ढुकचे ले देबो। यहाँ ढुकचे कर अर्थ क्या चीज होता है? तो यहाँ ढुकचे का अर्थ क्या चीज होता है? ढुकचे का शाब्दिक अर्थ यहाँ पे हो जाता है पिए ले। चुनी खुदी जो माड़ ढुकचे ले यानी ढुकचना यानी कि पीने के लिए दिया जाता है। अगला है, बांधे धारे सुगा कांदना सुन के सुगा ठीन के आय के पूछे लागले, नूनी तो काहे कांदे है? ये कौन पूछने लगा था? तो बांध के धार में ये आकर के कौन पूछने लगा था? तो बांधे के बेंग इस प्रकार का पूछने लगा था, ए नूनी तो काहे ले कांदो है? अगला है, पहिल बेर भोजी सभिन, पहिल बेर भोजी सभिन सुगा के की परीक्षा ले लेलत। पहली बार कौन सी परीक्षा लिया गया था? तो पहले बार उनको परीक्षा लिया गया था कि फूटल घैला दे के पानी आने को होत, फूटल घैला दे के पानी आने को होत। अगला प्रश्न है, सुन गे सुन चरैया हमर बड़ी दुख, सातो भाई बनीजे गेला, सातो भोजी बड़ी दुख देला, आवा रे बांधे, आवा रे बांधे के, फिर यहाँ पे खाली स्थान है, सुगा कांदो हो। तो इस खाली स्थान में क्या चीज होगा? तो बांध से किसको बुलाता है? बांध के बेंग को बुलाया जाता है। अगला प्रश्न है जो कि प्रश्न हम लोग 25वां प्रश्न है, सुन गे सुन चरैया हमर बड़ी दुख, सातो भाई बनीजे गेला, सातो भोजी बड़ी दुख देला, आवा रे बोने के, फिर यहाँ पे खाली स्थान है, सुगा कांदो हो। तो बोन गई थी बिन बांधना का लकड़ी लाने के लिए, तो बांधने के लिए तो चाहिए कुछ ही कुछ, तो वहाँ पे किसको बुलाया जाती है? तो वो बुलाती है बोने के सांप को बुलाती है। अगला है, बोने सुगा के करुण कांदना सुन के सुगा ठिन आवो है। तो सुगा ठिन कौन आवो है? तो सुगा ठिन आवो है सुगा के भोजी, सुगा के भाई सब, ई सभे कि बोने के सभी जीव जंतु। तो सुगा जब बोन में कांदो है तखन सुगा ठिन आवो है बोन के जे सभे जीव जंतु रुहत बोन में सभे आवो हत, लेकिन ओखिन में से मदद के करो है? तो ओखिन में से मदद करो है धमना साहब। और साथ ही ये आप लोग को बता दूं, ये उन लोगों के लिए ये पहल की जा रही है जो कि लोग बेसिकली हम लोग इसमें बात करते हैं जो कैंडिडेट शहर में थोड़े अच्छे शहर में रहते हैं, वहाँ पे रह कर के तैयारी करती है, तो वहाँ पे उन लोगों को ये बुक्स बहुत ही जल्दी मिल जाता है। बहुत ही कम बात करते हैं कि जैसे ही ये बुक लॉन्च होता है, एक दो दिन के अंडर में ही उनको बुक मिल जाती है। बट जो कैंडिडेट और काफ़ी झारखंड के ऐसे कैंडिडेट है जो कि सुदूर गांव से बिलोंग करते हैं, वहाँ तक इस बुक को जाने में, यहाँ तक कि वहाँ पे ये बुक जाता भी नहीं है, क्योंकि गांव में तैयारी करने वाले लोग सीमित होते हैं। इस कारण से वहाँ के जो छोटे छोटे बुक स्टॉल दुकान वाले होते हैं, जल्दी से इस प्रकार के जो बुक है उनको मंगाते भी नहीं है। सो उन्हीं को देखते हुए एक पहल की गई है कि आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा। सो आप स्क्रीन पर जो नंबर है वहाँ उस नंबर से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, बोन से काठी आने में कौन सांप मदद करो है सुगा के? तो बोन में काठी आने के लिए सुगा के के मदद करो है? धामना सांप मदद करो है। आओ सुगा ई बोझा उठाए और तनी धीरे धीरे हेठे रखियो, ई बात सुगा के से के कहो है? तो ये बात है जो कि सुगा से के कहता है? धामना सांप कहता है। सुगा भौजी सभिन एगो जोतल बारिये एक पैला की छीट के सुगा के कहलथिन। मात्रा देखिएगा कितना छीटा गया था, एक पैला। एहलो सुगिया सब सरसा बीच के पैला टा भोरे पारबे तो खुदी चुनिक माड़ फिर से ढुकचे ले दबो, यानी कि पिए ले दबो। तो एक पैला क्या चीज छीट दिया गया था? सरसा छीट दिया गया था। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, सुन गे सुन चरैया, सुन गे सुन चरैया हमर बड़ी दुख, सातों भाई बनीजे गेला, सातों भौजी बड़ी दुख देला, आवा रे चरई चुनगुनी। ई कौन लोक कथा के पाता लागे? तो कौन लोक कथा के पाता लागे? सात भाई एक बहन। जब उनके भौजी तीसरा बार परीक्षा ले रही थी तो एक पहला जो सरसा है वो जोतल बारी में छीट दिया था। उसी समय इस प्रकार का जो पाता है वह सुगिया के द्वारा, सुगा के द्वारा बोला जाता है। अगला प्रश्न है, जोतल बारी, जोतल बारी छीटल सरसा बिछे के लेल सुगा ठिन के आवो है? तो सुगा ठिन के आवो है? सुगा ठिन आवो है पेरवा। एक कौन चीज आता है? पेरवा। अगला प्रश्न है, सुगा आर सुगा के सातों भौजी की लेल बोन जाहत?
लोक कथा पढ़े होंगे तो वहाँ पे दिया गया है एक पाल जो परेवा भी आता है तो कितना आता है, एक पाल पेरवा आता है। तो यहाँ पे जो प्रश्न है, सात भाई एक बहिन, वहाँ सुगा और सुगा के सातों भौजी की लेल बोन जा है? तो बोन की ले जाता है डुमेर आने के लिए। कौन चीज करे के लिए? डुमेर आने के लिए जाता है। सात भाई एक बहिन लोक कथा आयल शब्द पछिया कर माने बतवा। पछिया, पछिया का माने क्या चीज होता है? पछिया का माने हो जाता है टोकरी। सातों गोतनी, सातों गोतनी सुगा के ठेल धकल डुमर गाछे चढ़ाए देलथिन आर की करलथिन? तो डुमर गाछे ठेल चढ़ाए के कोई तरी चढ़ाए देलथिन और कौन चीज करे लगलथिन? चारों बाट ले कोयर कांटा बाबलू कांटा बोझा के बोझा दे के घोर देलथिन। तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चारों तरफ से चढ़ा दिया ढेल ढकल के, उसके बाद फिर बोझा बोझा कोयर और बबूल के कांटा लाइन के चारों दने गाछे के दे दलथिन। सुगा के डुमर गाछ चढ़ाए के डुमर गाछे के हेठे की दे देल हलथिन? तो कौन चीज दे दले हलथिन? कोयर कांटा और बाबुल कांटा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है दोनों। सुन गे सुन चरैया हमर बड़ी दुख, सुन गे सुन चरैया हमर बड़ी दुख, सातों भाई बनीजे गेला, सातों भौजी बड़ी दुख देला, आवा रे परदेसी दादा सुगा कांदो हो। ये बात सुगा कहाँ से बोलती है? जब ओखिन कर भौजी जे हलत उ चौथा परीक्षा लो हलत, ओखिन के चौथा परीक्षा ले डुमर गाछ चढ़ा दिलथिन, तो तखन अंततः वो जो सुगा है वो अपने किसको बुला रही थी? तो वो सुगा अपने भाइयों को बुला रही थी और ये स्थान था डुमर गाछ से। डुमर गाछ से वह अपने भाइयों को पुकारती है। सुगा के डुमर गाछे ठेल धकल चढ़ाए के ओकर भौजी सबिन की करो हथिन? तो कोर और बबुल कांटा बोझा बोझा दे के घोर देलथिन। कोर कांटा है जो उसको पूरा बोझा बोझा लान के उसको यहाँ पे गाछ है उसके चारों तरफ दे देती है। साथ ही साथ भौजी सबिन आपन घर चल गेलथिन। वो बोझा बोझा दे दिया और सब भौजी ऐसो कि वह घर चली गई, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा दुइयो। अगला प्रश्न है, डुमर गाछे के ऊपरे सुगा के बचवे खातिर के आवो है? तो डुमर गाछ के ऊपरे जे सुगा के बचवे खातिर के आवो हत? तो सुगा के भाई सभिन आवो हत। अगला प्रश्न है, कौन गाछे के डारी सुगा पटाए के कांदते रहली? पटाए के यानी कि लेट कर, जब उसके भौजी सब वहाँ पे जो बाबुल कांटा और कोर बेर का कांटा है उस कांटा को दे के घर आ जाती है, तो वह वहीं पे लेट करके रात में रो रो करके रहती है। तो कौन गाछ में? तो डुमर के गाछ में। अगला प्रश्न है, बनिजे से घूरे के समय ये यानी व्यापार करके घूरने के समय ये कौन गाछे के हेठे सातों भाई सथाए लागला?
तो जब आने लगे तो वो सब थक गया था चलते चलते, तो वो सब सथाने के लिए वहाँ पे जो भी वो कांटा था उस कांटा को साइड किया और वहीं पे सथाने लगे। कौन गाछ के नीचे सथाने लगे? तो डूमर गाछ के नीचे सथाने लगे। अगला प्रश्न है, सुगा कौन भाई के गाते सुगा लोर डूमर गाछे हेठे गिरो है? तो कौन भाई के गात में सुगा के जे लोर है वो गिरो है? तो ओकर जे छोट भाई रहो है तो ओकर गात में गिरो है। गात, गात का शाब्दिक अर्थ होता है शरीर, अंग। अगला प्रश्न है, सातों भाई सुगा के, सातों भाई सुगा के ठेकान पूछलथिन तो जनी सब की कहलथिन? ठेकान यानी कि वो कहाँ है, स्थान, सुगा कहाँ गेल है। तो वो सब कौन चीज कहलथिन? तो उ सबे कहथिन नुनी बाहर बाटे खेले ले गेल हत, नुनी पढ़ो रहे कि नुनी बांध पानी आने गेल हत। तो इसका सही आंसर क्या हो जाता है? बयालीस का ऑप्शन नंबर ए, नूनी बाहर बाटे खेले गेल हत। अब देखिए जब इनके पति आ गए तो यहीं पे वर्ड किस प्रकार का, एहलो सुगिया, एहलो सुगिया से शब्द आ गया नूनी पर। तो अगला प्रश्न है, सुगा के भाई सबिन घर गेल बादे आपन आपन मेहरारू संगे की करला? तो आपन आपन मेहरारू के संगे की करला? दोमाठे लागल थी। जब क्योंकि उस सबको तो पता था कि सुगिया किस हालत में अभी है, सो सुगा का क्या हालत है उसका। सो और जब वो सुगा, जब उसके भाई सब है, सातों भाई घर आते हैं तो अपने जो धर्म पत्नियों है उनसे पूछते हैं कि सुगा कहाँ है ठेकान, तो वो सब झूठ बोल देती है कि सुगिया नूनी नूनी बाहर बाटे खेले गलत। अब ओखिन के जे राग, राग भी इस लोक कथा में एक शब्द आया है रागे, राग यानी कि गुस्सा, गुस्सा पूरा उनका दिमाग में चढ़ जाता है, पूरा दिमाग झनझना जाता है, फिर वो सबको दोमाठने लगता है। दोमाठने यानी कि पूरा कचरकुट मार धाड़ पूरा उस सब के साथ करने लगती है। सुगा के भाई सभिन अपन बहू के दोमाठे बादे जनी सब की कहे लागला? तो जनी सब की कहे लगला, माय गो बाप गो कर के चिचियाए लागलथिन, पूरा माय गो बाप गो कर के पूरा चिचियाए लागलथिन। हमिन सोचले, फिर बोलती है हमिन सोचले सुगा पर घर जात, पर घर यानी कि दूसर घर जात, से ले उनकर लूर के परीक्षा लो से ले उनकर जो भी है उसका परीक्षा लेते थे कि जो जब वह अनकर घर जाएगी तो वहाँ अगर कुछ काम धाम उसको नहीं आएगा तो वहाँ के जो लोग होंगे वह हम ही लोग को बोलेंगे कि सात गो भौजी हलथिन कुछो सिखाए के ना भेजलथिन, तो इस कारण से उसका हम लोग परीक्षा ले रहे थे। तो इस प्रकार ये सभी कहो थी। अगला प्रश्न है, सुगा के भाई सबिन, सुगा के भाई सबिन सातों जनिक मारे बेराय के बचवो है?
तो जब वो सातों भाई अपन पत्नी सबके मारो तो ओखिन के बचो के है, तो ओखिन के बचवो है सुगा। अगला प्रश्न है, सुगा जोर नार, जोर नार यानी कि बिहा कौन धारे भेल रहे? तो पहाड़ धारे भेल रहे। सुगक बिहा पहर विदाई घड़ी ओकरे सातों भाई आर सातों भौजी की करे लागला? तो ओकर जे सातों भौजी आर भाई हले कौन चीज करे लागलथिन? तो उ सभे का चीज करो हलत, उ सभे पूरा भोकैर भोकैर के कांदे लागला, यानी कि पूरा जोर जोर से कांदे लागला। सात भाई एक बहन लोक कथा के सीख दे है। सात भाई जो एक बहन लोक कथा है ये का चीज सीख देता है? तो ये आपन मर्यादा ना तोड़े के चाहिए। जो अपना मर्यादा है, अपना जहाँ तक जो भी है उस चीज़ को तोड़ना नहीं चाहिए। ककरो बेसी सतावे के ना चाहिए, ककरो कमज़ोर देख के अत्याचार ना करे के चाहिए। तो इस प्रकार ये सब शिक्षा हम लोग को ये लोक कथा के द्वारा मिलता है। प्रेम के प्यासल, प्रेम के प्यासल मनुष्य के की मिलले गल जाए? प्रेम, प्रेम के जो मनुष्य होता है उसको प्रेम मिलता है तो वो गल जाता है। दोमाठे कर अर्थ होता है, दोमाठने का अर्थ क्या होता है? तो अभी हम लोगों ने देखा मारने लगना, दोमाठने यानी कि पूरा कचरकुट मार। अगला प्रश्न है, सात भाई बहन लोक कथा का रचनाकार के हत? सात भाई बहन, यहाँ पे इस प्रश्न को थोड़ा सही से पढ़िएगा, देखिएगा। सात भाई बहन, तो इसके जो अथी रचनाकार है वो है गजाधर महतो प्रभाकर। और जो लोक कथा अभी हम लोग देख रहे हैं सात भाई एक बहन, सात भाई एक बहन में टोटल आठ को यहाँ पे जिक्र किया गया, लेकिन सात भाई बहन, भाई और बहन सभी मिलाए के साते गो रोहत। तो इसके जो रचनाकार है गजाधर महतो, लेकिन सात भाई और एक बहन इसके लेखक है, इसके लेखक है गजाधर महतो गजाधर। अगला प्रश्न है गलत के छांटा, बावन प्रश्न है गलत के छांटा। तो इसमें हम लोग देखते हैं सात भौजी सुगा के बड़ी मान आदर कर हलथिन जखन भाई सभिन बनिजे बाहर गेल हलत। तो हम लोग ये पहला ही प्रश्न देखें जो कि गलत है। अगला प्रश्न है सात भाई एक बहन लोक कथा है कौन जीव सुगा के मदद ना करो हत? तो इसमें हम लोग बात करते हैं धामना सांप मदद करता है, बांधक सांप मदद करता है, परेवा मदद करता है, बट ये जो घोड़ा बात करते हैं घोड़ा के द्वारा मदद नहीं किया जाता है। प्रेमिक पियासल मनुष्य प्रेम पहले गैल जाए, ई बात पाठे केकर खातिर कहल गेल है। ये है जो कि किसके खातिर कहा गया है? तो ये कहा गया है सुगा के खातिर, सुगा के खातिर। जब चौथा परीक्षा लेने का बारी आता है तब आप देखते होंगे लोक कथा पढ़े हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि पूरा जब आ, तीनों परीक्षा हो जाता है, जब तीनों में सफल नहीं मिलता है उनके भौजियों के भौजी को, तो फिर वह जो नूनी के पास है सुगा के पास जाती है कि पूरा प्यार से बोलती है, प्रेम से, कि जे हेलो से भूल जो सुगा, भाई सबके ना बोल दियो, चला बड़ी दिन से डूमर तीने ना खेलेंगे। इस प्रकार उनको और सुगा भी है जो कि वह बच्ची थी, उसको तो प्यार का ज़रूरत था, प्यार की उसको कमी महसूस हो रही थी। तो इस प्रकार जब वो बहुत ही अच्छे भाव से बोलती है उस भौजी, तो वह भी उसके जाल में फंस जाती है और अंततः फिर डूमर गाछ जो डूमर तोड़ने चल जाती है। शांति जी के उपनाम की हके? तो शांति जी के उपनाम की लागे? शांति भारत।